स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का exam guruji by Arvind sir YouTube channel में। इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं UP POLICE constable या UP Police Radio Operator या फिर कहा जाए यूपीएसआई परीक्षा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि जीके के टॉप क्वेश्चंस हैं। तो और इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं, चाहे वो आपके UP POLICE में पूछे गए हों, चाहे वो आपके यूपीएसआई परीक्षा में पूछा गया हो, चाहे वो आपके UP Police Radio Operator exam में पूछा गया हो, चाहे वो आपके UP POLICE jailwarder में पूछा गया हो, ठीक है, या फिर मेरे प्यारे भाई UP POLICE computer operator में पूछा गया हो। ये सारे के सारे सवाल आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट करने वाले हैं। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपका हर एक सवाल अच्छे से समझ में आए और आपको उसका फ़ायदा मिल पाए। चलिए शुरू करते हैं आज के इस बेहतरीन लाजवाब क्लास को। इसके पहले बहुत सारी क्लासेस हो चुकी हैं, नहीं देखा है अगर आपने तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से आप सभी क्लास को ज़रूर देख लीजिए। बढ़ते हैं सवाल की तरफ। सवाल नंबर एक है आपके सामने, समझिएगा। सवाल कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र के संधारणीय विकास लक्ष्य ने किस वर्ष तक सभी प्रकार की गरीबी को समाप्त करने का प्रस्ताव दिया था। ये पूछा गया है यूपीएसआई परीक्षा 2021 में और शिफ्ट नंबर एक में। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, in which year was the sustainable development goal of the UN proposed to India the poverty of all types. Right answer जो हो जाएगा ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए 2030 तक। करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक 2030 तक। अगला सवाल है आपके सामने कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के पद पर चयनित प्रथम भारतीय का नाम क्या था। ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, यूपीएसआई परीक्षा में ये भी पूछा गया है और ये यूपीएसआई के एग्जाम में पूछा गया है 13/11/2021 के शिफ्ट नंबर एक में। देखिए, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के पद पर चयनित प्रथम भारतीय का नाम जो है वो है इसमें श्रीमती विजय लक्ष्मी पंडित। करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा श्रीमती विजय लक्ष्मी पंडित। और राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा आपका option number D Shrimati Vijaya Lakshmi Pandit. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है आपके सामने कि नई दिल्ली में पहली बार संविधान सभा की बैठक जो है कब हुई थी। इसके पहले जो सवाल है मैंने गाइस कल के वीडियो में कंप्लीट करवा दिया था, नहीं देखा है अगर आपने तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहां से आप सभी क्लास को आसानी से देख सकते हैं। और प्लेलिस्ट के लिंक जो है मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप जरूर देख लीजिएगा। देखिए, नई दिल्ली में पहली बार संविधान सभा की जो बैठक हुई ये कब हुई। राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा 9 दिसंबर उन्नीस ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। 9 दिसंबर 1946 को नई दिल्ली में पहली बार संविधान सभा की बैठक हुई। Option number C correct answer हो जाएगा। और इस बैठक में सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया और इसके दो दिन बाद यानी 11 दिसंबर 1946 को दूसरी बैठक हुई, जिसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया। यहाँ पे आप समझ लीजिए 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई और ये जो बैठक है ये कैंसिल चैम्बर के पुस्तकालय भवन में हुई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, कहाँ पे हुई थी? तो कैंसिल चैम्बर के पुस्तकालय भवन में। सभा के सबसे वरिष्ठ सदस्य जो थे वो थे सच्चिदानंद सिन्हा और इन्हें इस सभा का अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया। ठीक है, आपसे एग्जाम में ये सवाल पूछा जा सकता है। अगला सवाल है आपके सामने कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में 1813 के चार्टर एक्ट में भारत में अंग्रेजी नीति में मौलिक परिवर्तन आया? राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा शिक्षा के क्षेत्र में। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा शिक्षा के क्षेत्र में। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है आपके सामने कि वनों, झीलों, नदियां और वन्य जीव सहित प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करना और उसमें सुधार करना एक क्या है? देखिए, वन, झील, नदी, वन्य जीव सहित प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करना और उनका सुधार करना ये हमारा मौलिक कर्तव्य है, फंडामेंटल ड्यूटीज है। राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये हमारा मौलिक कर्तव्य है। समझिएगा यहाँ पे मौलिक कर्तव्य को सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर भारतीय संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत जोड़ा गया था। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि क्या मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य थे तो आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल नहीं, क्योंकि बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जो मूल कर्तव्य है ये जोड़े गए थे। ठीक है, ये जो है मूल कर्तव्य ये भाग नंबर चार के क में, अनुच्छेद नंबर इक्यावन के क में है। ग्यारह मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है जिसमें वन, झील ये सब शामिल हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि भारत के संविधान के लेख के साथ निम्नलिखित अधिकारों में से कौन गलत तरीके से मेल खाता है? बताइए बताइए। अब देखिए, शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है ये अनुच्छेद तेईस से चौबीस के बीच है, ये सही है? हाँ भाई बिल्कुल सही है। समानता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह तक है, ये भी सही है। स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस सौ बाईस, स्वतंत्रता, हाँ ये भी सही है।
धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार 11 से 13, ये कैसे सही हो जाएगा? ये आपका बिल्कुल गलत है, क्योंकि धर्म की स्वतंत्रता का जो अधिकार है ये अनुच्छेद नंबर 25 से 28 के बीच है, तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। 25 से 28 के बीच है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, ये 25 से 28 के बीच है। समझिएगा, सभी मौलिक अधिकार को संविधान के भाग 3 में अनुच्छेद 12 से 35 के बीच में वर्णित किया गया है। यहाँ पे समझिएगा, समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18, स्वतंत्रता का अधिकार 19 से 22, शोषण के विरुद्ध अधिकार 23 और 24 में, स्वतंत्रता का अधिकार ये है 25 से 28 में, अल्पसंख्यक को विशेष अधिकार 29 और 30 में, और संवैधानिक उपचारों का अधिकार जिसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान सभा की आत्मा कहा है, ये अनुच्छेद नंबर 32 में है। तो ये इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है आपके सामने कि मानवाधिकार की सार्वभौमिक घोषणा में निम्नलिखित में से मानवाधिकार के सिद्धांत भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? बताइए, इंपॉर्टेंट सवाल है। मानवाधिकार की सार्वभौमिक घोषणा में निम्नलिखित में से मानवाधिकार के सिद्धांत भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? राइट हो जाएगा अनुच्छेद 12 से 51 के बीच, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा 12 से 51 के बीच। अगला सवाल है आपके सामने, इसको समझिएगा, विधि के समक्ष समानता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में है? यूपीएसआई रैंकर परीक्षा 2011, यूपीएसआई मेंस परीक्षा 2014 में पूछा गया है कि विधि के समक्ष समानता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में है। राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा अनुच्छेद नंबर 14 में, option number C correct answer हो जाएगा अनुच्छेद 14। देखिए, विधि के समक्ष समता या फिर समानता का अधिकार जो है ये संविधान के आर्टिकल नंबर 14 में है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। देखिए, विधि के समक्ष जो संरक्षण है या मेरे प्यारे भाई कहा जाए समता, ये जो है ये अमेरिका के संविधान से प्रेरित है, इसको आप ध्यान रखिएगा। जबकि विधि के समक्ष समानता की जो अवधारणा है ये ब्रिटिश के प्रणाली से ली गई है, ब्रिटिश संविधान से, लेकिन जो समान संरक्षण है ये अमेरिका से लिया गया है, ये दोनों ध्यान रखिएगा। भारत के संविधान में संघ शब्द का प्रयोग किस अनुच्छेद में किया गया है? बताइए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा आर्टिकल नंबर 34 में, option number A correct answer आपका हो जाएगा। भारत के संविधान में संघ शब्द का प्रयोग जो है ये आर्टिकल 34 में किया गया है। देखिए, भारत के संविधान में संघ शब्द का प्रयोग अनुच्छेद नंबर 34 में किया गया है। जब किसी क्षेत्र में सेना विधि प्रवृत्त है तब इस भाग द्वारा प्रदत्त अधिकारों पर निर्बंधन होता है। आगे सवाल बढ़ते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन का अधिकार प्रदत्त है?
देखिए कुछ यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पूछे गए थे जो मैंने कंप्लीट करवाए हैं। ये हो जाएगा आर्टिकल नंबर उनतीस, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा अनुच्छेद नंबर उनतीस। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि अनहिलवाड़ किस राजवंश की राजधानी थी? अनहिलवाड़ जो है किस राजवंश की राजधानी थी? राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा सोलंकी राजवंश। करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा सोलंकी राजवंश। Option number D correct answer हो जाएगा सोलंकी राजवंश। देखिए समझिएगा, राष्ट्रकूट जो है गाइस, इसके जो संस्थापक है वो दंती दुर्ग थे, बहुत पूछा जाता है। राष्ट्रकूट की जो राजधानी थी ये थी मान्यखेत, और जो मिताकरा की राजधानी थी ये थी वल्लभी। ये आपसे पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। मिताकरा की राजधानी तो ये वल्लभी। और जो पाल यानी कि जो पाल वंश के थे गोपाल, इन्होंने इसकी स्थापना की पाल वंश की, तो ये पाल की जो राजधानी थी ये मुंगेर थी, और जो सोलंकी की राजधानी थी ये थी अनहिलवाड़। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वंश दिए गए हैं, इनको जरूर देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से किस वस्तुकार ने राजा बिंबिसार के महल को बनाया? इंपॉर्टेंट सवाल है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिंबिसार के महल को किसने बनाया? सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा महागोविंद ने। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा Mahagovind. Option D perfect answer आपका हो जाएगा। समझिएगा थोड़ा सा, आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि मगध साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक कौन माने जाते हैं, तो आप क्या कहेंगे? बिंबिसार। अगर आपसे सवाल ये पूछा जाए कि मगध का संस्थापक किसे माना जाता है, तब आप कहेंगे बृहद्रथ। मेरे प्यारे भाई एक इंपॉर्टेंट पॉइंट से याद रखिएगा कि मगध वंश का जो सबसे पहले शासक हुआ वो हुआ बृहद्रथ, और जो सबसे अंतिम शासक हुआ वो भी बृहद्रथ ही हुआ, जो कि मौर्य वंश का रहा है ना। अगर आपसे पूछा जाए कि वास्तविक संस्थापक कौन रहा, तब आप कहेंगे बिंबिसार। और बिंबिसार जो हैं इन्होंने अपनी राजधानी गिरिव्रज यानी राजगृह को बनाया था। आपसे एग्जाम में ये सवाल पूछा जा सकता है। अगला सवाल है आपके सामने कि प्राचीन समुद्री बंदरगाह मुजीरिस किस भारतीय राज्य में स्थित है? मुजीरिस जो है ये किस भारतीय राज्य में है? इंपॉर्टेंट सवाल है, फटाफट बताइए राइट आंसर क्या हो जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि प्राचीन समुद्री बंदरगाह मुजीरिस किस भारतीय राज्य में स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, exams point of view very very important है, यूपीएसआई परीक्षा में पूछा गया है। देखिए मुजीरिस जो है ये एक भारतीय बंदरगाह है और ये है कहाँ पे गाइस? तो ये है आपका केरल में। राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे समझिएगा, मुजीरिस केरल राज्य के मालाबार तट पर स्थित एक प्राचीन समुद्री बंदरगाह है। प्राचीन समय में ये दक्षिण भारत तथा मिस्र, यूनान, रोम के मध्य मसाले के व्यापार के लिए प्रसिद्ध हुआ करता था। मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, दिल्ली के किस सुल्तान ने इब्न बतूता का उसकी विद्वता और कला के उदार संरक्षक के रूप में उसकी प्रतिष्ठा के लिए दिल्ली के काजी न्यायाधीश या फिर का, काजी काजी बातें की है के रूप में नियुक्त किया था? यूपीएसआई परीक्षा 2021 में इतना इंपॉर्टेंट सवाल पूछा गया था, बहुत इंपॉर्टेंट है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। फिर से एक बार सवाल को समझ लीजिए। सवाल है कि दिल्ली के किस सुल्तान ने इब्न बतूता का उसकी विद्वता और कला के उदार संरक्षक के रूप में उसकी प्रतिष्ठा के लिए दिल्ली के काजी या फिर न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया था? सही आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा पागल बादशाह कहे जाने वाले मोहम्मद बिन तुगलक। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number A, Muhammad bin Tughlaq. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है आपके सामने। सवाल है कि उत्तर भारतीय मंदिर शैली और दक्षिण भारतीय मंदिर शैली की वास्तुशिल्पीय परंपरा के चयनात्मक मिश्रण से मंदिर वास्तुकला की कौन सी शैली का निर्माण किया गया था? बताइए राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाए। सही आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा बेसर शैली का निर्माण किया गया था। करेक्ट आंसर हो जाएगा बेसर शैली का निर्माण किया गया था। समझिएगा यहाँ पे नागर और द्रविड़ शैली के मिश्रित रूप को बेसर शैली कहा जाता है। सीधे एग्जाम में यही सवाल पूछा जाता है कि नागर और द्रविड़ शैली के मिश्रित रूप को कौन सी शैली कहा जाता है, तब आप क्या कहेंगे? बेसर शैली कहा जाता है। इस शैली के मंदिर जो हैं विंध्य पर्वतमाला से कृष्णा नदी के बीच निर्मित हैं। मध्य भारत तथा कर्नाटक के मंदिरों में प्रायः बेसर शैली मिलती है। चालुक्यों ने मिश्रित बेसर शैली को प्रोत्साहन भी दिया था। सीधे एग्जाम में पूछा जाएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, हम्पी को किस वर्ष में यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया था? अब देखिए मैं आपको बता दूं कि भारत में जो विश्व विरासत स्थल हैं ये अगर कहा जाए तो सितंबर 2023 अपडेट के अनुसार भाई ये हो चुके हैं बयालीस, ठीक है। इकतालीसवां जो है ये शांति निकेतन हुआ है और बयालीसवां जो है ये कर्नाटक के होयसल मंदिर हुए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और किस हम्पी को किस वर्ष में यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल में घोषित किया गया था? सही आंसर हो जाएगा वर्ष 1986 में। करेक्ट आंसर जो हो जाएगा 1986 में। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। देखिए समझिएगा, हम्पी जो है ये विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। खंडहर तुंगभद्रा नदी के किनारे जो हम्पी है ये स्थित है और हम्पी जो है ये कर्नाटक में है। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है। अगला सवाल है कि अवैध व्यवसाय से अर्जित लाभ जो है ये कैसा माना जाता है? बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा? अवैध व्यवसाय से अर्जित लाभ। देखिए यूपीएसआई परीक्षा में पूछा गया सवाल है, इक्कीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के तृतीय पाली में पूछा गया है, अवैध व्यवसाय से अर्जित लाभ जो है ये आपका कर योग्य होता है। अवैध व्यवसाय यानी कि कोई भी वैध ना हो, वो अवैध किया गया हो, तो वो जो व्यवसाय होता है ये आपका कर योग्य होता है, यानी उस पर आपको कर जो है ये देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। तो राइट क्या हो जाएगा आपका? ये हो जाएगा डी ऑप्शन, कर योग्य होता है। अगला सवाल है कि भा, भारत में मुद्रास्फीति लक्ष्यीकरण करण जो है कौन सा संगठन करता है? एक बार फिर से समझिए, थोड़ी सी <laughs> जीभ लटपटा गई।
भारत में मुद्रास्फीति लक्ष्यीकरण कौन सा संगठन करता है? मुद्रास्फीति लक्ष्यीकरण जो है कौन सा संगठन करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे ये हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है ये मुद्रास्फीति लक्ष्यीकरण करता है। समझिएगा मेरे प्यारे भाई, जो आरबीआई है यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, ये अगर कहा जाए तो एक अप्रैल 1935 को इसकी इस्टेब्लिश किया गया, इसकी स्थापना की गई। आपसे पूछा जाएगा तो ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है आपके सामने कि किस देश ने जैविक खेती वाले किसानों की संख्या में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? किस देश ने जैविक खेती करने वाले किसानों की संख्या में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? यूपीएसआई परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है। और भाई अगर आपको ये क्लास अच्छी लग रही है तो प्लीज़ सभी मित्र क्लास को लाइक जरूर कर देंगे, जो चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। राइट हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा डी ऑप्शन भारत। भारत जो है ये गाइस जैविक खेती करने वाले किसानों में नंबर एक स्थान पे आ गया है। राइट हो जाएगा आपका, हो जाएगा डी ऑप्शन। प्यारे दोस्त, और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, आप सभी के लिए गुड न्यूज है। जीके के 5000 से अधिक क्वेश्चंस की एक ई बुक लॉन्च की गई है। सबसे खास बात यह है गाइस इस ई बुक की कि ये आपको मात्र उनतालीस रुपये में मिल रही है। सिक्सटी परसेंट का अभी मैं आपको डिस्काउंट दे रहा हूँ, आपको ये मात्र उनतालीस रुपये में मिल जाएगी। इसमें आपको history, geography, economic, constitution, science, physics, chemistry, biology और स्टैटिक जीके के पाँच हज़ार क्वेश्चन के साथ एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलेंगे। ई बुक जो है आपकी इमेज एंड कलरफुल है। ई बुक की सबसे खास बात यह है कि ई बुक जो है आपकी ये गाइज इमेज एंड कलरफुल के साथ है, साथ में अपडेटेड है। Eight nine four eight double six seven six five two, नवासी अड़तालीस छियासठ छिहत्तर बावन, इस पर आपको WhatsApp करना है, यहाँ से आपको ये ई बुक मिल जाएगी। डेमो रिव्यू आप यहाँ पर देख लीजिए। देखिए यहाँ पे जीके के 5000 से अधिक क्वेश्चंस की ये ई बुक है। सबसे खास बात यह है कि ये UP police radio operator या फिर यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम को टारगेट करके मैंने खुद तैयार किया है। और मेरे प्यारे भाई जिसमें जितने भी क्वेश्चन हैं आपके अपडेटेड हैं और सारे ओरिएंटेड हैं। समुद्र हो या किताब, अगर गहराई जानना है तो डूबना पड़ेगा। E book image and colourful के साथ है, पूरे दो सौ इक्यानवे पेज की है और ये साथ में सिलेबस वाइज है ताकि पढ़ने में मजा आए, बोरिंग बिल्कुल भी महसूस ना हो। कितने बेहतरीन तरीके से, कितने लाजवाब कंटेंट के साथ तैयार की गई है। सो गाइस अगर आपको लेना है तो इस नंबर पर WhatsApp कीजिएगा eight nine four eight double six seven six five two. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि वैश्विक स्तर पर भारत बागवानी क्षेत्रों में सब्जियों और फलों के उत्पादन में दूसरे स्थान पर है। निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा एक बागवानी क्षेत्र का एक उत्पाद नहीं है? देखिए यहाँ पे बागवानी क्षेत्र का एक उत्पाद नहीं है, ये सवाल आपसे पूछा गया है और ये यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर में पूछा गया था।
राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा पेड़, अनाज और फसलें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन, पेड़, अनाज और फसलें जो हैं ये बागवानी क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आती हैं, जबकि मसाले फूल बागवानी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं और जो औषधीय पेड़ ये हैं और ये रोपण करने वाली फसलें हैं ये भी बागवानी के अंतर्गत आती हैं। सुपारी जो होती है ये भी आपकी बागवानी के अंतर्गत आती है। लेकिन गाइज यहाँ पे जो पेड़ और पौधे और जो उसकी फसलें होती हैं ये बागवानी के अंतर्गत नहीं आते हैं। बागवानी का मतलब होता है कि जो लगाए जाएँ पेड़ उसे आप कहते हैं बागवानी। सीधी सी बात यह है, सीधी बात नो बकवास, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। धान कहाँ की मुख्य फसल है? यूपीएसआई प्रीलिम्स 2011 में पूछा गया सवाल है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। धान जो है ये कहाँ की मुख्य फसल है? अब देखिए समझिएगा, धान जो है आपके चीन की मुख्य फसल है भाई, आपके चीन की नहीं है, चीन की है, ध्यान रखिएगा। तो धान जो है कहाँ की मुख्य फसल है? चीन की है। आगे बढ़ते हैं। और अगर कहा जाएगा इसकी जो धान का जनक है ये किससे माना जाता है, तो ये भारत और पाकिस्तान दोनों को माना जाता है, क्योंकि अगर कहा जाए तो पहले भारत पाकिस्तान एक ही था, है ना, तो ये बाद में तो बटा भाई, तो ये जब नहीं बटा उससे पहले भी भारत में ही मुख्य रूप से धान की ज़्यादा अगर कहा जाए पैदावार होती थी, लेकिन अब कहा जाए तो चीन आगे निकल चुका है। तो जनक तो भाई धान का अपने इंडिया को ही कहा जाता है। गेहूं की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उचित है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। गेहूं की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उचित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, बताइए राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा। सही आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे आपका ये हो जाएगा दोमट मिट्टी। इसके अलावा गाइस दोमट मिट्टी जो है ये धान की खेती के लिए काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ होती है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। जो धान की खेती होती है उसके लिए दोमट मिट्टी, साथ में जो गेहूं की खेती होती है उसके लिए भी दोमट मिट्टी काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ है, ठीक है। समझिएगा जो दोमट मिट्टी है ये मेरे प्यारे भाई एक प्रकार से कहा जाए तो खाद्य मिश्रण होता है इसमें, और रेतीली के रूप में भी होती है। चालीस परसेंट सिल्ट, बीस परसेंट चिकनी और मिट्टी, साथ में शेष चालीस परसेंट बालू भी इसमें होता है। मुख्य रूप से कहा जाए तो इसमें गेहूं ही सबसे ज़्यादा होता है, धान बहुत ही कम मात्रा में होता है, लेकिन धान के लिए भी उपयोगी होती है। धान के लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी अगर कहा जाए तो वो होती है चिकनी मिट्टी, जिसे गाइज आप जानते हैं। वायु के मार्ग में आने वाली पहाड़ियों को उपस्थिति वायु के मार्ग में आने वाली पहाड़ियों की उपस्थिति से वर्षा होने की क्रिया को क्या कहते हैं? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। वायु के मार्ग में आने वाली पहाड़ों की उपस्थिति से वर्षा होने की क्रिया को क्या कहा जाता है? राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा पर्वतीय वर्षा। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा पर्वतीय वर्षा। आगे बढ़ते हैं कि जब पृथ्वी सूर्य की तरफ घूमती है तो पूर्वी जगहों का स्थानीय समय क्या होगा? बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा भाई। देख लो, चिड़िया बोल रही है शायद, चिड़िया नहीं है तोता है, हाँ तोता है भाई, सुन लो कितने मजे आ रहे हैं। <laughs> जब पृथ्वी सूर्य की तरफ घूमती है तो पूर्वी जगहों का स्थानीय समय क्या होगा? क्योंकि आज मैं बाहर बैठ के क्लास आपकी ले रहा हूँ। राइट आंसर हो जाएगा पश्चिमी स्थानों के स्थानीय जगहों से आगे। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? विश्व की सबसे गहरी झील इसमें कौन सी है ये आपको बताना है।
देखिए, विश्व की सबसे गहरी झील जो है ये कौन सी है? राइट आंसर हो जाएगा बैकाल झील। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन बैकाल झील। रूस के साइबेरिया में है और विश्व की सबसे गहरी है, 1644 मीटर है। मीठे पानी की सबसे बड़ी झील भी है। झील को यूनेस्को के विश्व की अनूठी प्रकृति में भी इसको शामिल कर लिया गया है। अगला सवाल है कि तियानआनमेन स्क्वायर स्थान किससे संबंधित है? बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा? तियानआनमेन स्क्वायर स्थान किससे संबंधित है? राइट आंसर हो जाएगा चीन से, option number A correct answer हो जाएगा। भारत की जनसंख्या के इतिहास में किस दशक में भारत में जनसंख्या वृद्धि की ऋणात्मक दर रिकॉर्ड की गई? यानी कि ऋणात्मक दर जो है ये कब रिकॉर्ड की गई, बताइए। जनसंख्या के मामले में इंडिया जो है ये आगे निकल चुका है, आप जानते ही हैं। सो गाइस समझिएगा, भारत की जनसंख्या के इतिहास में किस दशक में भारत में जनसंख्या वृद्धि दर जो है ये ऋणात्मक रही यानी नेगेटिव रही। राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा 1911 से 1921 के दशक में जो जनसंख्या दर है ये आपकी ऋणात्मक रही थी। हालांकि कहा जाए तो गनीमत सही रही थी, है ना। तो ये 1911 से 1921 के बीच राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। देखिए, भारत की जनसंख्या के इतिहास में 1911 से 1921 के दशक में जनसंख्या वृद्धि दर जो है ये ऋणात्मक रिकॉर्ड की गई थी और 1901 से 1921 की अवधि में भारत की जनसंख्या में विकास के स्थिर या फिर स्थिर चरण की अवधि के रूप में भी इसको जाना जाता है। ठीक है, इसको आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि भारत की जनसंख्या इतिहास में वर्ष 1901 से 1921 की अवधि को डैश के नाम से जाना जाता है। बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा। अभी जस्ट मैंने बताया, बस थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज कर दिया गया है यहाँ पे। राइट आंसर जो हो जाएगा, देखिए भारत की जनसंख्या इतिहास में वर्ष 1901 से लेकर के वर्ष 1921 तक की जनसंख्या में जो अवधि है इसको हम किस रूप में जानते हैं, ये सवाल पूछा गया है। राइट हो जाएगा गतिहीन चरण, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, गतिहीन चरण के रूप में जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक उत्तर प्रदेश में स्थित यूनेस्को द्वारा प्रशंसित विश्व धरोहर स्थल है। अब देखिए उत्तर प्रदेश में विश्व धरोहर स्थल है वो इसमें से कौन सा है? 1993 में शामिल हुआ था और वो है ताजमहल। राइट आंसर हो जाएगा D option Taj Mahal, option number D correct answer आपका हो जाएगा। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा तो इसको ध्यान रखिएगा। और ये 1993 में शामिल हुआ था, मैंने अभी आपको बताया। अगला है कि निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले में भारत माता मंदिर स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है exams point of view. So guys please आप इसको रिक्वेस्ट है आपसे कि स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा। यूपीएसआई परीक्षा में पूछा गया है, कहने का मतलब है उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती में पूछा गया है 2021 में 22/11/2021 के प्रथम पाली में सवाल पूछा गया है। सो गाइस आप इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा।
उत्तर प्रदेश के किस जिले में भारत माता मंदिर स्थित है? राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा वाराणसी में। करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाराणसी में। थोड़ा सा एक्सप्लेन देख लीजिए। भारत माता मंदिर जो है महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के प्रांगण में है। निर्माण जो है इसका ये शिव प्रसाद गुप्त ने करवाया था। स्वतंत्रता सेनानी भी थे, यानी जो शिव प्रसाद गुप्ता थे ये स्वतंत्रता सेनानी भी थे। उद्घाटन जो है ये 1936 में महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था। इस वजह से कहा जाएगा इस तो महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के जो प्रांगण है वहीं पर ये स्थित भी है। ठीक है, संगमरमर पर उकेरी एक अविभाजित भारत का त्रियामी भौगोलिक मानचित्र भी है, इस वजह से इसे भारत माता का मंदिर भी कहा जाता है। तो ये रही इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं कि वित्त मंत्रालय के अधीन डैश एक विधि परिवर्तन संस्था है जो धोखाधड़ी, अप-, अपवंचन तथा काले धन को वैध बनाने जैसे भारतीय कर कानूनों के उल्लंघन की जांच करता है। बताइए, अ, 2017 में पूछा गया था। हमारे हिसाब से गाइस कहा जाए तो आप ही बताइएगा कि जो आपको ये लेवल लग रहा है 2017 और 2021 के मुकाबले, तो 2017 में अगर कहा जाए तो यूपीएसआई जो परीक्षा हुई थी उसमें जो लेवल है ये अप था हमारे हिसाब से। बाकी गाइस कहा जाए तो 2021 में थोड़ा सा डाउन हुआ, इस वजह से कट ऑफ भी हाई चली गई थी, है ना, धांधली के स्तर भी कुछ रहे फिलहाल। तो इसका आंसर पहले आप बताओ। वित्त मंत्रालय के अधीन एक विधि परिवर्तन संस्था है। राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे आपका ये हो जाएगा आयकर जांच महानिदेशालय। आयकर जांच महानिदेशालय जो है ये धोखाधड़ी, अपवंचन, काले धन, इन सभी के जो जांच है ये कौन करता है, तो आयकर जांच महानिदेशालय। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है आपके सामने। आपातकाल के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? कहने का मतलब है जब आपातकाल लगा था तो उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे, इसका आंसर आप बताएंगे। राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर दीजिए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, जो फ़खरुद्दीन अली अहमद थे। ये गाइज उस समय राष्ट्रपति थे और तीन सौ बावन अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, देखिए भारत में 25 जून 1975 से लेकर के 21 मार्च 1977 तक तथा 21 महीने की अवधि में भारत में आपातकाल जो है घोषित किया गया था। कब? ये गाइज 25 जून 1975 से लेकर के 21 मार्च 1977 तक आपातकाल लगा, यानी कुल मिलाकर के 21 महीने तक आपातकाल समय चला था। उस समय जो भारत के राष्ट्रपति थे वो थे फ़खरुद्दीन अली अहमद। ठीक है, ध्यान रखिएगा। जो महात्मा गांधी थी वो कौन थी? तो वो थी श्रीमती इंदिरा गांधी, और इन्हीं की सलाह पर भारतीय संविधान अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन भारत में आपातकाल जो है ये लगाया गया था। ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि आपातकाल के समय राष्ट्रपति कौन थे तो आप क्या कहेंगे? वो थे तत्कालीन फ़खरुद्दीन अली अहमद। अगर प्रधानमंत्री यानी प्राइम मिनिस्टर पूछा जाता है तब आप कहेंगे श्रीमती इंदिरा गांधी। अगले बढ़ते हैं अगला सवाल। महिलाओं के खिलाफ हिंसा उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस दुनिया भर में हर साल कब मनाया जाता है? महिलाओं के खिलाफ उन्मूलन के लिए, देखिए महिलाओं के खिलाफ हिंसा उन्मूलन अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है कब मनाया जाता है? राइट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा 25 नवंबर। करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन सी 25 नवंबर को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे साथ क्वेश्चन खत्म हो गया। तो चलिए गाइस, यहाँ पे क्वेश्चन तो खत्म हो चुके हैं, क्लास भी अपनी लगभग लगभग अब ज़्यादा होती जा रही थी। तो ये गाइस मैंने आज के इस बेहतरीन क्लास को कंप्लीट कर लिया है। I hope ये हमारी मेहनत आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आने वाली हर एक नई क्लास की नोटिफिकेशन मिला करे। इसके पहले हमारी हिंदी की क्लास होती है, आप उसको ज़रूर देखा करें, प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और मैथ की मैंने क्ला-, क्लास करवाई है, जो UP police, UP SI, UP jailwarder या फिर रेडियो ऑपरेटर परीक्षा में पूछे गए सवाल है, कंप्यूटर ऑपरेटर में पूछे गए सवाल है, वो मैंने करवाए हैं, आप जरूर देख लेना। प्लेलिस्ट को विजिट कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। बाकी आज की हमारी ये मेहनत आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। पीडीएफ जो है Telegram पे मिल जाएगी, अगर आप अभी नए हैं तो मैंने आपको बता दिया है। बाकी गाइस आज की कैसी लगी क्लास ज़रूर बताइएगा, और बस दीजिए इजाज़त, मिलते हैं इसके बाद एक नई खास वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, धन्यवाद। नमस्कार, अब जीके विषय का डर हुआ पूरी तरह खत्म। जी हाँ, आप सभी के लिए 5000 प्लस क्वेश्चंस की ई बुक लॉन्च की जा चुकी है। इस ई बुक में आपको history, geography, economic, constitution, science के अंतर्गत फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और स्टैटिक जीके के 5000 प्लस क्वेश्चंस के साथ एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलेंगे। यह ई बुक आपको इमेज एंड कलरफुल मिलेगी ताकि आपको पढ़ने में मजा आए। इस ई बुक को आप मात्र थर्टी नाइन रुपये में परचेज़ कर सकते हैं, जिस पे सिक्सटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है। अगर आप अभी परचेज़ करेंगे तो आप मात्र उनतालीस रुपये में खरीद सकते हैं। इसको खरीदने के लिए U P I I D Pooja B C I T zero five at the rate O K S B I पर आपको मात्र उनतालीस रुपये पे करना है, या फिर अन्य डिटेल्स आप WhatsApp number eight nine four eight double six seven six five two पे आप प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ से भी आप परचेज कर सकते हैं। यह ई बुक आपको सभी एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी और आपको सिलेक्शन दिलाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।